Hello everyone, this is Abhishek Rai and I welcome you all to your favorite YouTube channel Rai Educational, where you prepare for UPTT, CTT, KVS, NUSD, Triple SB, video and शिक्षक भर्ती परीक्षा। दोस्तों, आप सभी को पता है कि राय एजुकेशन चैनल पे सारे न्यूज़ की अपडेट आपको एकमात्र यूट्यूब चैनल और सब जगह सबसे सटीक और सबसे विश्वसनीय न्यूज़ आपको इस चैनल पे प्रोवाइड की जाती है। हाँ, थोड़ी सी लेट ज़रूर होती है क्योंकि विश्लेषण करने में उसकी ऑथेंटिक ऑथेंटिसिटी जांचने में टाइम लगता है कि वो कितना सत्य है, कितना झूठ है। फ़िलहाल न्यूज़ है ये LT ग्रेड जितने भी भाई बंधु हैं उनके लिए है कि यूपीएससी LT ग्रेड की सीटें भर पाना मुश्किल है सरकार की, और अब शिक्षक बनना मुश्किल है। क्या है रीज़न इसके बिहाइंड में भी वीडियो में देखेंगे। और सबका इंतज़ार ख़त्म हो गया है क्योंकि आपके LT ग्रेड का रिज़ल्ट आ गया है, आने वाला है। देखिए पूरी डिटेल इस वीडियो में, और वीडियो स्टार्ट करने से पूरा आप सभी से निवेदन, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, मैक्सिमम शेयर कर दीजिएगा ताकि जितने भी बंधु हैं इंतज़ार कर रहे हैं LT ग्रेड के रिजल्ट के लिए उनको ये न्यूज़ पता चल सके और थोड़ी सी आशा उनको बन सके और वो अपनी प्रिपरेशन में रहें, स्ट्रेटेजी अपनी पूरी मेरिट और जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी सही से संलग्न कर लें। और जो लोग अभी तक चैनल पर नए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए ये पेपर की कटिंग है, थोड़ा सा मैं इसको जूम इन कर लूँ तो आपको थोड़ी सी अच्छे से देखने को मिल जाएगा मुझे लगता है। यूपीएससी LT ग्रेड की सीटें भर पाना मुश्किल है सरकार को, क्यों है? थोड़ा सा बस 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 बस, हाँ अब देखिए थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसको हम। यूपीएससी LT ग्रेड की सीटें भर पाना मुश्किल, तो अब पढ़ते हैं पूरी डिटेल। प्रयागराज उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीएससी दिसंबर के अंत तक LT ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा का परिणाम घोषित कर सकता है, दिसंबर तक आपके। हालांकि इसमें सभी सीटें भर पाना मुश्किल है, नज़र आ रहा है, ठीक है। जैसे अड़सठ पाँच सौ शिक्षक भर्ती की तरह इस भर्ती परीक्षा में न्यूनतम अर्हता अंक, देखिए ये सबसे इम्पोर्टेंट नोट डाउन बात करने वाली बात है, न्यूनतम अर्हता अंक की अनिवार्यता लागू की गई थी। अब यही इम्पोर्टेंट चीज़ है, ठीक है। न्यूनतम अर्हता अंक लागू किया, वहीं इसमें भी है। हालांकि अभ्यर्थी मांग कर रहे थे कि न्यूनतम अर्हता अंक की अनिवार्यता समाप्त की जाए। अब बाधा बन सकता है न्यूनतम अर्हता अंक की अनिवार्यता, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो आपको जाननी थी। आगे चलते हैं। LT ग्रेड शिक्षक भर्ती के लिए पंद्रह माह से आवेदन की प्रक्रिया शुरू हुई थी, जो पूरी प्रोसेस थी उसके बारे में पूरी डिटेल हम बता दे रहे हैं। इसके तहत राजकीय स्कूलों में पंद्रह विषयों में दस हज़ार सात सौ अड़सठ शिक्षकों की भर्ती होनी थी। इनमें तिरपन सौ चौंसठ पद पुरुष और चौवन सौ चार पद महिला शिक्षकों के हैं।
भर्ती केवल लिखित परीक्षा से होनी है। ये परीक्षा उनतीस जुलाई को प्रदेश में उनतालीस जिलों के 1760 केंद्रों में आयोजित की गई थी। परीक्षा के लिए कुल सात लाख तिरसठ हज़ार तीन सौ सत्रह अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे। इनमें से बावन दशमलव तीन फीसदी अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए थे, मतलब हाफ एग्जामिनेशन में बैठे थे। परीक्षा का परिणाम दिसंबर के अंत तक आने की उम्मीद जताई जा रही है, क्योंकि इसका एक सबसे बड़ा प्रमुख रीज़न ये है कि जो बोर्ड ऑफ मेंबर्स में यूपीएससी में सदस्यों की संख्या कम थी वो तो फुलफिल हो चुकी है। तो सबसे पहले LT ग्रेड से ही स्टार्ट किया जाएगा आपके रिज़ल्ट लाने की प्रक्रिया को। तो ये सबसे बड़ा पॉइंट हो सकता है आप लोगों के लिए कि रिज़ल्ट आपका आ जाए, आपके लिए बेनिफिट हो सकता है। आगे बढ़ते हैं। आयोग अभी आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सत्रह की प्रारंभिक परीक्षा और आर आई टेक्निकल परीक्षा का परिणाम घोषित करने की तैयारी कर रहा है। इसके बाद LT ग्रेड शिक्षक भर्ती का परिणाम घोषित होगा। तो आर ओ ए आर ओ के बाद आप ही लोग का नंबर है। आगे करते हैं। पिछले दिनों अड़सठ पाँच सौ शिक्षक भर्ती परिणाम आया था, जिसमें बड़ी संख्या में भर्ती न्यूनतम अर्धांक भी प्राप्त नहीं कर सके और हजारों पद खाली रह गए थे। ऐसे में LT ग्रेड शिक्षक भर्ती का भी यही हालत हो सकती है। हालांकि अभ्यर्थी इस मांग को लेकर लगातार आंदोलन कर रहे हैं कि परीक्षाओं में परीक्षाओं से न्यूनतम अर्हता अंक की अनिवार्यता समाप्त की जाए। कई अभ्यर्थी ने तो कोर्ट में याचिका दाखिल कर रखी है। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि जो बोर्ड ऑफ मेंबर्स है उनका सिलेक्शन हो गया है और वो अपॉइंट भी हो चुके हैं और उन्होंने स्टार्ट कर दिया आर ओ ए आर ओ जो 2017 में एग्जामिनेशन हुआ था और I R technical का जो एग्जामिनेशन हुआ था उसका रिज़ल्ट की प्रिपरेशन हो रही है वहाँ पे। और आप लोग धैर्य और संयम बनाए रखें। अगर न्यूनतम अर्हता अंक लेता है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, क्योंकि बावन प्रतिशत ही लोग एग्जामिनेशन में बैठे थे, हंड्रेड लोग अप्लाई किए थे, हंड्रेड परसेंट लोग बावन परसेंट बैठे हैं। उनमें से अगर न्यूनतम अर्हता अंक लागू किया जाता है तो जैसे आपके सामने प्रत्यक्षम किम प्रमाणम वाला हाल हो जाए कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ जो शिक्षक भर्ती हुई है प्राइमरी लेवल की, उसमें कितनी रिक्त पदें हो गई हैं। आप सभी को बताया कि अड़सठ हज़ार में से बयालीस हज़ार ही पद भरे जा चुके थे, बाकी पूरे पंद्रह सोलह हज़ार पद खाली थे। तो वो हालत ना हो जाए, बस ये आप लोग ध्यान रखिएगा। हालांकि आप लोग इतने सजग हैं, आप लोग उसका कोई ना कोई हल विकल्प ज़रूर निकालेंगे। तो ये आपको न्यूज़ अपडेट देनी थी दोस्तों, और मैक्सिमम शेयर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका न्यूज़ अपडेट पा सकें और थोड़ी सी उनके ढांढस, थोड़ा सा धैर्य उनको ये बांध सके ये वीडियो। तो आप लोगों के कार्य के लिए, आप लोगों के लिए, आप लोगों के सफलता के लिए Rai Educational हमेशा तत्पर है। तो बने रहिए हमारे साथ। Thank you so much friends.